नमस्कार मैं हूं मिरतुंजय कुमार जा और कमोडिटी सुपर फास्ट में आपका स्वागत है और सबसे पहले आपको बताते हैं कि इस वक्त कमोडिटी मार्केट में कहां पर एक्शन है पहली ख़बर कुरूट को लेकर ही है क्योंकि ब्रेंड कुरूट का बहुत नौ महने क पहुंचा है और 50 के उपर पहुंचा है हलांकि उसके बाद थोड़ी कमजोरी आई है और उसका इंपक्ट पर भी दिखा है और यहां पर भी गिरावाट आई है सवाब परसंट तक की इसके अलावा गोल्ड का मार्केट रेंजबाउंड है दैरे में है लेकिन चांदी में क पर मतवेद है और अमेरिका में वीकली विरुजगारी दावा साड़े आठ लाक है तो यह कुछ अपडेट है इसके अलावा मेटल मार्केट में विक्वाली है और कॉपर का भाव करीब एक फिर्दी नीचे है 600 रोपे के करीब है इलमुनिया में 165 पचास के नीचे जिंक और लेड में भी कमजोरी है और निकेल का प्राइस भी दवाब में है तो यह कुछ अपडेट बेस मिटल मार्केट को लेकर चने की कीमतों में रिकवरी है और वाईदा में भाव 4750 के करीब है जन्वरी का वाईदा करीब सभाव ही बड़ा है ने दिशंबर के लिए बेस प इलहन वाईदा में प्राफिट बुकिंग है मुनाफ़ा उसुली है सरसों करीब धाई फीजदी नीचे है 5550 के नीचे स्वाफिजदी तूटा है तो यह पांच खबरे हैं इस पक्त की लेकिन इन पांच खबरों के बाद अब हम बात करेंगे पांच ट्रेडिंग कॉर्स की और यह बताने के लिए हमारे साथ हैं अनुझ गुपता एंजल करमोडिटी के अनुझ जी बहुत बहुत स्वागत है आपका हम सबसे पहले बात करेंगे सिल्वर की चांदी की क्या चांदी में आपको लगता है कि अभी खरीदने का मौका है खरीदना चाहिए 63,000 के आसपा मुझे लगता है कि खरदारी करना चीए 62,300 का स्टॉप्लस लगा है टार्गेट 64,000 तक देखने को मिले सकता है जिस तरीके से हमने बेस मेडल में रैली देखे तो मुझे लगता है कि बेस मेडल काउंटर जो है वो काफी पॉजिटिव लग रहा है तो सिल्वर भी एक तरी अनुजी कॉपर पर क्या वी्यू है आपका आज हत्य का आखरी कारवारी दिन क्या कॉपर में आज आज के लिए इंट्राडे के लिए बाइंग करने का मौका है जि बिलकुल ट्रेंड कॉपर का पॉजिटिव है और एक बुल रन में चलता हुआ दिख रहा है अगर कि लाइफ टाइम हाई पे कॉपर यहां पर ट्रेड करता हुआ दिख रहा है मुझे लगता है कि कॉपर के अंदर 599 मिंस करन्ट रेट से अगर एग गुरूपे नीचे आता है तो खरदारी करके चले टॉप लॉस 594 का लगा है तारगेट 606 तक देखने को मिले सकता है तो कॉ निकल और कॉपर दोनों में बाए कर सकता है क्रूड पर आपका व्यू क्या होगा क्रूड का मार्केट आप देखे कि ब्रेंड का भाव नौ मैने की उचाई पर पहुंचा हालांकि उसके बाद थोड़ी कमजोरी दिख रही है MCX पर भी कच्चा तेलब नीचे आया है क्या इस गिरावाट को एक बाइंग के मौके के तोर पर देखा जाया है क्या ट्रेड लिया जाया देखिए क्रूड में अगर ट्रेंड देखें तो बाइंड इसकी स्ट्रेटेजी हाँ पर बनती है क्योंकि अगर हम देखें तो मुझे दखता है कि अपसाइड मोमेंटम क्रूड में कंटीन्यू रहेगा जो भी डिप मिलता है जो भी क्रेक्शन आया है वहाँ पर खरदारी करके चलें करेंड से करीबन 10-15 रुपे भाव नीचे आये तो खरदारी कर सकते हैं टार्गेट करीबन 3500 रुपे तक हो सकता है ओके ठीक है इसके अलावा अनुजी आपका व्यू मस्टर्ड के उपर क्या होगा मस्टर्ड में गिरावट बढ़ रही है क्या और गिरावट की गुंजाईश है सरसों में अधिकि बिल्कुल हमने हाइयर लेवल से आज एक प्रॉफिट बुकिंग देखी है सरसों के अंद सकते हैं जनवरी कॉंट्रेक्ट में करीबं 5570 के असपास इस पापलाउज 5650 का रहेगा टार्गेट करीबं 5450 तक हो सकता है ठीक है तो यह यह पांच कॉल जहां पर आप ट्रेड ले सकते हैं लेकिन अब शुरू करते हैं सवाल जबाब पहला सवाल दिलीब का है हमारे साथ जुड़ रहे हैं रामगर से पूछिए दिलीब जी अच्छा गोल्ड में आप जानना चाहरा है कि करेंट मार्केट प्राइस पर बाइंग करनी चाहिए या सेल 49,100 रुपए का भाव है क्या करना चाहिए अनुज जी करेंट रेट पर गोल्ड में अच्छा तो यह राय आपकी है कि अभी आपको इसमें करना क्या है ठीक है अनुज जी एगरी मार्केट में ओयल कॉम्प्लेक्स अभी आपने मस्टर्ड में बताया कि बेचना चाहिए लेकिन मस्टर्ड के अलावा सोय बीन, सोय तेल यहाँ पर क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए तो यहाँ पर भी सेलिंग का ट्रेट रहेगा क्योंकि हमने यहाँ पर बिक्वाली आते हुए देखी है और इंट्रेलेशन मार्केट में भी भाव करेक्ट हुए है तो सोय बीन के अंदर और रिफाइंड के अंदर बिक्वाली करके चले तो यहाँ पर भी बिक्वाली का ट्रेट ही लेना चाहिए अगला सवाल है सुरेश का मद्द परदेश्चे हैं हमारे साथ जोड़ रहे हैं पूछिए सुरेश जी जी पूछिए और इसका इंट्रडे टार्गेट क्या होगा और इसका टार्गेट क्या होगा और इंट्राडे में देख रहा हूं तो इसमें वाली भी नहीं आसदी करें मुझे बताईये अनुजी क्या होगा है ये क्रूड में अगर इंट्राडे टार्गेट की बात करें तो यहाँ पर हमें लगता कि 35 चार्गेट यहाया पर देखने को मिल सकते हैं दो जहां तो जहां तक क्रूड के वाल्यूम का सवाल है क्योंकि अब ये कॉमारिटी अक हायर हमें लगता है कि जैसे कंल हम ने एक अच्छी रैलिउ बंते हुए देखी थी इविनिंग में, तो इविनिंग में हमें हमें लगता है कि यहाँ पर वालूम बढ़ेंगे, दिन में जेनरली थोड़े सा वालूम कम रहता है, ठीक है अगला सवाल है श्री राम पाटिल का नांदेड से हैं हमारे साथ पूछिए पाटिल साथ अच्छा ठीक है अब चलिए उसको हम देखते हैं लेकि आप जाना चाहिए कि नेच्छल गैस में क्या होगा बताईए अनुजी क्या करना चाहिए नेच्छल गैस में यहां पर भी खरदारी का ट्रेट बना सकते हैं ठीक है तो यह राय है आपकी नेच्छल गैस के उपर इस पर आप नदर बना कर चलिए और काफी बोलाटायल कॉंटर है जो भी ट्रेड लें नेच्छल गैस में काफी साबधानी से लें और स्टाप लोस के बीना ट्रेड ना लें क्योंकि बहुत ज्यादा उता चड़ाओ इस काउंटर में हम आम तोर पर देखते हैं बहुत शुक्रिया अनुजी आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए बताने के लिए कि कमोरिटी में इस वक्त कहां पर ट्रेड करने के मोके बनेंगे